वेलेकम चुल्टेंट्स असलाम अलाइकुम आज हम कि अलेवर्ट एजुकेशन पढ़ने जा रहे हैं और जो टॉपिक आज का है वह है मेथेडस अफ कन्ट्रोर्डिंग एमोशन जा हम कैसे एमोशन को चनलाइस कर सकते हैं चोटी बच्चु में या बड़े बच्चु बड़े च्ट्रेंट हैं हम कैसे स्कूल में या घर में किस तरह जो उनके इन एमोशन है जो फ्रिल आफ एमोशन है में या हम एक जो बड़ेम करते हैं अफ करosium को को चनलाइस कर सकते हैं जाए जो बच्च है कि इमभर बनुमते है और जो उनक्ति बड़ेद की नहीं हो जो बहुत अच्छा हरुन नवाता है Вас महारे जो जीनदी है हमारा शोओ है इसमें emotional का एक बहुत बड़ा रियूल है हम जो भी काम करते हैं the base of every activity is our emotion हमारे emotion बेदाव हम कोई भी काम करते हैं तो इस तरह अगर हम देखेंगे किस तरह हम उन्स चीज़े को control कर सकते हैं हम इनको कैसे channelize कर सकते हैं क्यांकि जो animals और human beings रही फरक होते हैं हर्य बाश्यद आपास यह खरें होते हैं रही जो animals होते हैं उनकोnes रही एंवाट होता हैं और उनकि ज एमोशनर्स है वो इसलिए वो बहु करते हैं तरह किसे में हिमोशनने रहे हैं पास तरह हम को बास आदे आदे हो तो हम इनकोको भी थाओ में कान सथे हैं को कि इसामी जी मुट्थ थे वो कंट्रोल होसे है, के जहे हमें, करना चाहिए, Facilities and Opportunities, The teachers and students should provide Facilities and Opportunities to the students for development of healthy person. चाहिए गार में है, चाहिए स्कूल में हमरे जो teachers सहाँवारे जो हमें पैलेंस हैं, उनको Facility प्रवाइड करना है हुए, हमारे बच्शों को ताकि प्रोन की पॉर्टिस्टों के यो इमोशन है हो कंटोर बन सकते हैं क्योंकि हमें बच्चों करना है उनको मौका करना काहएं न कкуюली ऑेजिए को अपने एडिया को फ्रिविए कर सकते हैं वह नंको… इंसल्ट वगेरा지가 सब्सक्राहूं अब किसी भी इस ने गलती किया है विद्व को कॉंसलिक करने है गावने लिए कि इनस्वें नहीं करने चाहिए दूसरा है एनस्पिरेशन एंड इंक्रोज्मेंट इंसान के अंदर एक चनल ना बहुत सारी इमोशन होते हैं हमको उनको चनलाइज करना है ताकि वो दे केन फॉलो इंटो राइड डिरेशनल ताकि वो उनको अच्छे डिरेशन में ले सकते हैं क्योंकि इन इन अगयर देर्श में लेरा हमें अग्यमा इनको आगरे को तरफ चलाजे तहब वह युमन विंक्स बजायक अनिमोर्स के तरफ बेह कर सकते हैं उनको express कर सकते हैं क्यांकि हमारे moral responsibility है वाच्छों को inspire करना है और इनस्परेशन काई सकते हैं उनको बड़े-बड़े leaders के मैसाव देने चाहिए उनकी examples देने चाहिए और एनकरोश काईसे चाहिए अगोरे कोई अच्छा कम हमें उनको एनको एनकरोश करना चाहिए हमें को मोका देना चाहिए और इसने aggressive behavior बच्चे ने दिखाया इसमें कुछ bad habits है और उनको देरे-देर से control करना चाहिए satisfying the needs और और रहे है यहां पर भूस सरे needs है primary needs, country needs, biological needs and psychological needs, physiological needs उन सब needs को हमें satisfy करना चाहिए एक needs बच्चे की satisfy होनी चाहिए अगर कोई भी needs उसकी satisfy नहीं हुए है तब वो aggressive बन जाता है वो aggressive बन जाता है हमें वहां पर बहुत ख्याल करना the needs are essentially linked to life so that things like in case some needs are not but they will call lot of frustration अगर needs को satisfy नहीं हुए है needs हुए है उनको satisfy उनकी satisfaction नहीं हुए है उनको fulfill नहीं हुए है तो frustration among students है ना इसलिए हमें उनको satisfy करना चाहिए ठीक है suitable environment suitable environment डेमेकरट environment बोट home at school या healthy environment हमें कहेंगे जाए स्कूल है जाए गर है teachers should provide suitable environment डेमेकरट environment बोट healthy environment बोट school as well as home हमारे चाहिए गर में है school में हमारे बच्च है उनको अच्छा इस खासा environment मिलना चाहिए every attempt to meet provide healthy and hygiene environment to the children so that they grow a better life it is better to pass to thinking we generally educate emotions can train it and make effective for showing better results time for guidance and counseling time for guidance and counseling हमारे पास तो time में हमारे लाइब जादा busy होते हैं लेकिन हमें कुछ करना चाहिए इन बच्चिंग के लिए चाहिए गर में या school में उनके spread counseling time उनको ने खास है हमारे जो parents होते हैं घर में उनको बच्चों के तरह खास का कुछने कुछ निकाना चाहिए उनसे बच्चित करना चाहिए उनको guidance करना चाहिए उनको बड़े-बड़े कहांगे वगर शुनाने ताकि एमोशन है वह controller बन सकते हैं sympathetic attitude towards children और दूसरा है कि हमें बच्चों की तरह sympathetic attitude दिखना चाहिए जो भी बड़े लोग हैं जिनके साथ बच्चों उतना बेटना है उनको sympathetic attitude की बच्चों की तरह दिखना चाहिए कोई harsh अभी किस्यों बहुत बिलकुल ही बच्चों के साथ में करना चाहिए develop positive attitudes और बच्चों के अंदर positive develop positive thinking डिवलप करने चाहिए बिलकुल negative कोई को इसाश नहीं रखने चाहिए बिलकुल हमें उन्हीं बहुत बताने जो positive है मैं उनको क्यां की positive सोचते है वो positive उसका जो positive बन जाए जो negative सोचते है फिर negative में चले जाते है इसले हमें भी कुशिक करने चाहिए कि बच्चों को अंगे बास्टों करने चाहिए लव और आख्क्षन और लेक्सट मानी हमें वेशुट ब्राइश शुल्टर बॉपश्टर बीच्टर नहीं अगार में हैं ऑwn मुल्कल हमें हैं, नहीं कि सकते हैं, ठाकि अंघर हमिनको नहीं कि नहीं को पर नहीं किसका है उनके अंडर पर ाчес ऐते हो सकते हैं, हम gotta love and affection जाहिए उनको हम तु देते हैं लेकिन एक्स्पेस भी करना चाहिए कि अंद इस तरह हम खेंगे कि जो इमोशन वे से इंप्रॉटन और रोन इस दो है एक्सी तो है लेकिन यह तब ही मुंकर है जब हम उनको गए उनको कहा सकते हैं जब हम यह से स्टेप्स रोंगे ताम मंगे हो सकता है कि हम किसी हाथ आक राम में खोश्चता है तक से जब्रशी नोट इस्प्रेसिव बट इंक्रेज डो पॉस्पेट इन डिप्रेंट को करेक्योल एक्टूशी बच्छाराइज देया इन्डजी अब हम यह कहेंगी कि किस त इन्ड़ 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 कापी मुम्किन हो शकता है जो इसपीं हम बताते हैं तो तो क्यांकि हम आहे से हुनको मिलेंगे इंप्रश एंक्ष बनिमेन मिलेंगे शुटिब